राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने घटना पर दुख जताया है। उन्होंने अपने ट्वीट संदेश में कहा कि ओडिशा के बालासोर में दुर्भाग्यपूर्ण रेल दुर्घटना में लोगों की मृत्यु के बारे में जानकर गहरा दुख हुआ। शोक संतप्त परिवारों के प्रति मेरी गहरी संवेदनाएं हैं। मैं बचाव कार्यों के शीघ्र खत्म होने और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की कामना करती हूं। उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ ने ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि ओडिशा के बालासोर में ट्रेन हादसे में लोगों की मौत से गहरा दुख हुआ। इस कठिन समय में मेरी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ हैं। घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना। और वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ओडिशा के बालासोर में रेल हादसे में मृत्यु के परिजनों को दो लाख रुपए और घायलों को पचास हजार रुपए की अनुग्रह राशि देने की घोषणा की। ये राशि प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष से दी जाएगी। वहीं रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि ओडिशा में दुर्घटना स्थल के लिए रवाना हो गया हूं। मैं घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य लाभ और शोक संतप्त परिवारों के प्रति संवेदनाएं के लिए प्रार्थना करता हूं। भुवनेश्वर और कलकत्ता से बचाव दल जुटाए गए हैं। एनडीआरएफ, राज्य सरकार की टीमें और एयरफोर्स को भी बचाव कार्यों में लगाया गया है। वहीं बालासोर हादसे को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने दुख व्यक्त किया है और घायलों के शीघ्र स्वस्थ होने की प्रार्थना की है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ओडिशा हादसे को लेकर ट्वीट कर लिखा, ओडिशा के बालासोर में हुई ट्रेन दुर्घटना अत्यंत दुखद एवं हृदय विदारक है। मेरी संवेदनाएं शोक संतप्त परिजनों के साथ हैं। प्रभु श्री राम से घायलों के शीघ्र स्वस्थ स्वास्थ्य लाभ हेतु प्रार्थना है।